हलो मेरा नाम डॉक्टर धिपकेड़ेकर है मैं मनोविकार सेट्स रोग संभोहन और वेसं मुक्ति तग्य हूं मैं वताने वाला हूं आज आपको एंटी सोशल परसिनेलिटी डिसॉर्डर के बारे में यह व्यक्ति मेरे पास में उसके माबा अपने लाया है उसके करीब-करीब उमर 15-26 साल की बच्चा और उसको इसलिए लाया है कि यह काफी समाज विग्णा तक काम करते रहता है कुछ ना कुछ लोगों को तकलीब देते रहता है जूड बोलते रहता है जूड बोलके लोगों को बताएंगा कि हम पत्रकार हूं फिर कोई समाज का मैं अध्यक्ष हूं लोगों के पास में जाएंगा उनको कुछ धौस देगा पत्रकार रहे करके वहां से पैसा निकालेगा कि यह समाच के प्रती मतलब उसका कुछना कुछ चालू रहता है वो समाच के जो नियम है उसका पालन नहीं करेंगा खुद वो नियम तोड़ेंगा सिर्ट ट्रैफिक के नियम तोड़ेंगा कहीं चांस मिल गया तो यह चोरी भी कर लेगा जुट बोलेगा बार-बार और ज्य या सरकारी दप्तर में जूटी कंप्लेंट करना कि सकी ताकि वो लूग इसको एक परोछ उजाए वो उसको पैसा देंगे हे जो चन्दिल आए ता उसने स्ने आरि सेन्टली उसको इसले लाएं कि उसने पुलिस में जाकर कंप्लेंट कर दिया कि तीन लोग मेरे घर में रात को आये उनको नाम डाला उनके कि तीन लोग मेरे घर में रात को आये उनके मेरे को मारा पेटा और उसने खुद को जखम भी कर लिया था पुलिस में कंप्लेंट किया कि उनने मेरे को मारा क्योंकि मेरा अच्छा नहीं चाहते है मैंने उनको आप पुलिस वो लोगों के पीछे इनके बारे में कम्पलेंट हो गये उनके पीछे लग गई ताकि फिर वो लोगों से जाके उनसे अभी ऑब तीन EPA से पैसा नि काल सके कर दिया कि यह दोक्टेर ने मुझे दवा दिया और मुझे यह दवा के वजह से तकलीब जादा बढ़ गई तकलीब जादा बढ़ गई मैं तो पहली एड्स का पेशंट हूं उसके पास में उसको एड्स है चैवी है उसका सरेटिफिकेट भी जुटा को विंट मेर även एस तो एह अ है और उसकी में डॉक्टर के पास अबमिद क्या तकांद थे आउन मच्छा है थो पुलिस की सभी जाता तो मैं से समाज की सान्मूति चाहता है कि इसको कोई प्रावलेम है समझा आपके सामने आता है तो वह पाउंच होएंगा अशिरवाद लेगा जैसा कि एकदम बिल्कुल ओविडेंट लड़का है ओविडेंट बच्चा है जुट बोलना तो ऐसा मतलब पल-पल में जुट बोल देगा है बहुत ज्यादा यह इमोशन बता सकता है बहुत ज्यादा इसमें हो सकता है लोगों में या बहुत ज्यादा दुखी विजली हो जाते है और सुबह से मतलब काम यह है कि मैं लोगों को कैसे तकलीफ दूँ और लोगों को तकलीब दे के उसको मज़ा आता है और उसको उसमें कुछ गलत लगता नहीं तकलीब दे रहा हूं उसको उसमें कुछ बूरा लगता नहीं उसको उसमें मज़ा आती और तकलीब मतलब यही कि कुछ ना कुछ नियमों का किसने पालन नहीं किया ऐसा निकालना कुछ कम्ट्राइब करते जाना कैंगे कोई गर में जैदा म्लाइक कवा कर Quốc लूक्राम ऑनारपाय सकते हैं कि पने यूप से टटिए ईसको और ज्युक्र नहीं कररेज मां ईसा में इसए कर रहूं कर रहा हूं बढ़ा जाधा करेंगा कोई जाधा काम ondasना नहीं करेंगा नोकरी नहीं करेंगा रबी उसके पालक मुझे मतलए मेरे पास में लेके आए तो और इसका कड़ना क्या कि आधे बेढ़ने बाद में नूत बोलता मुझे चुछ हो एनी ऋर उसके पालक बहुते में हो भुगत रह कि फिर को लोग के पास में आते हैं लोग गंपलेंड करते कि आपके लड़के में तकलीब दिया घर में अत्युकि जगळा करेंगा या जो तक्लिब दे रहा है उसका इंपक्ट उसको बताने की और इंपक्ट काम पड़ा तो इसको इंपक्ट देने की भी कि उसका प्रभाव भी क्या हो सकता है उसके तक्लिब भी उसको क्या हो सकती है उसका इंपक्ट देने का वह दी कर दिया तो इसमें काफी बदल हो सकता ह बाकि तो यह कोई बीमारी मतलब डी एसम फाइव जो मतलब इंटरनेशनली वापर जाता है इसमें तो उसको बीमारी करके कहा है एक तरह की मांसिक बीमारी है मगर बाके तो उसको कोई दवा नहीं है कि दवाई से वो अच्छा हो सके इतना ही है कि इसमें शुरू में हम इसको पकड़ सके तो हम इसको आगे चलने में रोक सकते हैं या फिर एक बार हो गया तो ये जो लोग है इनको काफी सारी बड़ी मानसीक बीमारियां हो सकती है तो इनको हम यहीं पकड़ लिया बीमारी को उसका काउंसिलिंग किया मानसोब चार तो वो अच्छे हो सकते है आपके संपर्ग में ऐसे काफी सारे लोग होंगे कि जिनको कुछ ना कुछ आउंश में यह problem होगा तो यह video आप जरूर उनको WhatsApp के ऊपर share करो, Facebook के ऊपर share करो, आप subscribe करो, like करो, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को यह मालूमात हो सके कि यह कुछ सब्सक्राइब है और इसका हलम निकाल सकते हैं, हमारा उद्देश है कि मानसीफ स्वास्ते सब के लिए, और वेसल मुक्त भारत, तो उसमें आपका हाथ हमें जरूर लगेगा, thank you very much